भी मैं ट्रेलर देखती हूँ तो again it's happening.
उफ, ये दर्द, ये कष्ट, पीड़ा, इसे देख तो कोई भी पाषाण हृदय पानी पानी हो जाए। कैसे नहीं होगा? दीपिका पादुकोण जो ठहरी, कैसे गलत हो सकती हैं भैया? परंतु क्या ये वास्तव में इतनी पीड़ित हैं जितना दिखाती हैं? नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है भारत का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको परिचित कराऊंगी बेचारी दीपिका पादुकोण के इसी पहलू से, जहां वो इतनी बेचारी हैं कि इनके बेचारेपन पर दया कम हंसी अधिक आती है। तो चलिए अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में दीपिका पादुकोण ने वोग इंडिया मैगजीन को दिए साक्षात्कार में इस बात का रोना रोया कि कैसे उन्हें उनके दक्षिण भारतीय परिवेश के लिए काफी विरोध का सामना करना पड़ा था और उन्हें भय था कि कहीं इसके कारण उनका करियर खत्म न हो जाए। अरे रे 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 रे, बड़ा दुख हुआ जानकर दीपिका जी हमें कि आपको इतना भेदभाव का सामना करना पड़ा। चलिए चलिए, इतनी ओवर एक्टिंग तो के आर के, स्वरा भास्कर और साकेत गोखले भी ट्विटर पर नहीं करते होंगे जितना आपने इस इंटरव्यू में अकेले कर दिया। इतना बेचारापन लाती कहां से हैं आप? तनिक हम लोगों को भी बता दीजिए। जरा ठहरिए, ये प्रथम ऐसा अवसर नहीं है जब दीपिका पादुकोण ने विक्टिम कार्ड की ऐसा अश्रु गंगा बहाई। जरा समय का पहिया घुमाइए और चलिए उस समय की ओर जब महोदया ने दावा किया था कि इन्हें अपने सपनों को प्राप्त करने के लिए कितना ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ा था। किसको उल्लू बना रही हैं आप? जिसका पहला म्यूजिक वीडियो हिमेश रेशमिया के साथ आया हो, जिसकी पहली फिल्म शाहरुख खान के साथ आई हो और जिसके पिता बैडमिंटन के सुपरस्टार, उसे स्ट्रगल करना पड़ता है।
अच्छा बात नहीं है।
अरे ये तो कुछ भी नहीं है। याद है वो माई चॉइस वाली वीडियो जहां मैडम जी ने वुमेन एम्पावरमेंट पर खूब लंबा चौड़ा ज्ञान दिया था। बात यहां तक पहुंच गई कि महोदया के लिए विवाहोत्तर संबंध भी माई चॉइस बन गई। जी हाँ, अडल्ट्री भी दीपिका पादुकोण के लिए एक चॉइस है। अब ये वैधानिक रूप से गलत हो या नहीं, इस पर तो लंबी चौड़ी चर्चा हो सकती है, परंतु नैतिक रूप से क्या ये सही है? अब बात नैतिकता की आई ही है तो दीपिका पादुकोण के एक और पक्ष पर भी ध्यान देना होगा, अवसाद। कहते हैं कि निजी कारणों से दीपिका पादुकोण को काफी समय तक अवसाद में रहना पड़ा था।
अब ये अवसाद क्यों हुआ और कैसे, ये कुछ लोगों के लिए एक निजी विषय हो सकता है और किसी के बीमारी का आप उपहास नहीं उड़ा सकते। परंतु दीपिका इतनी बेचारी निकली कि इन्होंने अपनी ही बीमारी का जबरदस्त प्रचार किया और दुनिया को बताया कि अपनी बीमारी की मार्केटिंग कैसे की जाती है। एक दुर्घटना में अपना सब कुछ गंवाने वाली पीड़िता लक्ष्मी अग्रवाल की व्यथा चरित्र करने वाली दीपिका उसकी कथा के लिए समर्थन जुटाने जेएनयू पहुंची, क्योंकि क्रांति की नर्सरी से बेहतर प्रमोशन लॉन्च पैड एक पीड़िता के लिए कोई हो सकता है क्या? लेकिन प्रमोशन का तो पता नहीं, उल्टे इनके चरित्र की पोल पट्टी अवश्य खुल गई। और चूंकि ये यात्रा सीएए विरोध प्रदर्शन के समय हुई, इसलिए Deepika Padukone के विक्टिम कार्ड ने जो रायता फैलाया उसके बारे में जितना लिखा जाए उतना कम है। अब आते हैं Deepika Padukone के उस दावे पर जहां वो कहती हैं कि उनके दक्षिण भारतीय बोली के कारण बॉलीवुड में उन्हें विरोध का सामना करना पड़ा। आंटी जी, आपके लॉजिक से तो फिर हेमा मालिनी, वैजयंती माला, रेखा, जयाप्रदा, विद्या बालन, ऐश्वर्या राय जैसे अभिनेत्रियों को कभी काम ही नहीं मिलना चाहिए था, क्योंकि ये सभी दक्षिण भारतीय क्षेत्रों से और अलग-अलग क्षेत्रों से संबंध रखती हैं। और अभी तो हमने हम सब की चहेती श्रीदेवी के बारे में बात भी नहीं की है, जिनके चर्चे तो कटक से लेके अटक तक व्याप्त थे। वास्तव में Deepika Padukone एक ऐसी अभिनेत्री हैं जो अपने अभिनय और कला के लिए कम और विवादों के लिए अधिक चर्चा में बनी रहती हैं। ये चाहती हैं कि ये जो कहें जनता उसे सर आंखों पर ले, पर जनता अब सोचती होगी छोटी बच्ची हो क्या।